यहाँ लाल किले के पास यही पर गुरुतेक बहदुर जी के अमर बलिदान का प्रतीक गुर्दवारा सिश्गन साहब भी है ये पवित्र गुर्दवारा हमें याद दिलाता है कि हमारी महान संस्कृति की रक्षा के लिए गुरुतेक बहदुरुषी का बरिदान कितना बड़ा था उस समय देश में मजहभी कट्रता की आंधी आई थी धर्म को दर्शन विज्ञान और आत्मसोद का विशे मानने वाले हमारे हिंदुस्तान के सामने ऐसे लोग थे जिन्हों ने धर्म के नाम पर हिंसा और अत्याचार की पराकाश्टा कर दी थी उस समय भारत को अपनी पहचान बचाने के लिए एक बड़ी उमीद गुरुतेक बहदुर साब के रुप में दिखी थी आउरंग जेब की आतताई सोच के सामने उस समय गुरुतेक बहदुर जी हिंद दी चाधर मनकर एक चचान मनकर खड़े हो गए थे इत्याद गवा है कि वर्तमान समय गवा है और ये लाल कीला भी गवा है कि आउरंग जेब और उसके जैसे अत्याचारियों ने बले ही अनेकों सीरों को धड़ से अलग करा लेकिन हमारी आस्ता को वो हमें हमसे अलग नहीं कर सका गुरुतेक बहदुर जी के परिदान ने भारत की अनेकों पीडियों को अपनी संस्कृती की मर्यादा की रक्षा के लिए उसके मान सम्मान के लिए जीने और मर मिट जाने की प्रेरणा दिया है बड़ी बड़ी सत्ताएं मिट गई बड़े बड़े तुफान शान्त हो गए लेकिन भारत आज भी अमर खड़ा है भारत आगे बढ़ रहा है आज एक बार फिर दुनिया भारत की तरफ देख रही है मानवता के मार्क पर पथप्रदर्शन की उमीद कर रही है गुरुतेक बहदुर जी का आशिरवात हम नए भारत के अभा मंडल में हर और मैसूस कर सकते हैं भाई और बैनों हमारे यहां हर कालखंड में जब जब नई चुनवतिया खड़ी होती है तो कोई न कोई महानात्मा इस पुरातन देश को नए रास्ते दिखा कर दिशा देती है भारत का हर छेतर हर कोना हमारे गुरुवों के प्रभाव और ज्ञान से रोशन रहा है गुरुनानक देवजी ने और आशिरवात के रुपे एक भारत के दर्शन होते हैं भाई और भेनों मैं अपनी सरकार का सौभाग्य मानता हूँ कि उसे गुरुवों की सेवा के लिए इतना कुछ करने का अउसर मिल रहा है पिछले वर्ष ही हमारी सरकार ने सहिप जादों के महान बलिदान की स्मृति में 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस मनाने का निरने किया है सिख परंपरा के तिर्थों को जोडने के लिए भी हमारी सरकार निरंतर प्रयास कर रही है जिस करतारपुर सहाब करिडोर की दसकों से प्रतिक्षा की जा रही थी उसका निर्मान करके हमारी सरकार ने गुरु सेवा के लिए अपनी प्रतिवत्रता दिखाई है हमारी सरकार ने पट्ला सहाब समीत गुरु गोविन सीज़े से जुड़े स्थानों पर रेल सुविधाओं का आदुनिकरन भी किया है हम स्वदेश दर्सन योजना के जरिये पंजाब में आननपूर सहाब और अमृत सर में अमृत सर सहाब समीत सभी प्रमुक्षानों को जोड़कर एक तिर्थ सरकीट भी बना रहे हैं उत्राखन में हेंकुन सहाब के लिए रौप्वे बनाने का काम अभी आगे बढ़ रहा है साथ क्यों स्री गुरु गंज साहिब जी हमारे लिए आत्म कल्यार के प्रसप्रदर्शक के साथ साथ भारत की भीवितता और एकता का जीवन्त स्वरूप भी है इसलिए जब आफगानिस्तान में संकट पैदा होता है हमारे प्रभीत्र गुरु गंज साथ के स्वरूपों को लाने का प्रस्टra ख़ड़ा होता है तो भारत सरकार पूरी ताकट लगा देती है हम न केवल गुरुगन साब के सुरुप को पूरे सम्मान के साथ सिष्प पर रख कर लाते हैं बल्कि संकट में फसे अपने सिख भाईयों को भी बचाते हैं नागरिक्ता सौंसोधन कानून ने पडोसी देशों से आये सीख और अर्पसंग्यक परिवारों को देश की नागरिक्ता मिलने का रास्ता साप किया है यह सब इसलिए संभव हुआ है क्योंकि हमारे गुरुओं ने हमें मानवता को सर्वपरी रखने की सीख दिये हैं प्रेम और सवभार्थ हमारे संसकारों का हिस्सा है साथियों हमारे गुरु की वानी है भाई काहू को देत नहीं नहीं भाई मानत आन कहना नग सुनी रे मना ग्यानी ताही बखानी अर्थात ग्यानी वही है जो न किसी को डराए और न किसी से डरे भारत ने कभी किसी देश या समायत के लिए खत्रा नहीं पैदा किया आज भी हम पूरे विश्व के कल्यान के लिए सोचते हैं एक ही कामना करते हैं हम आत्म निर्वर भारत की बात करते हैं तो उसमें पूरे विश्व की प्रगती लक्ष का सामने रख करके हम करते हैं भारत विश्व में योग का प्रसार करता है तो पूरे विश्व के स्वास्त और शान्ति की कामना से करता है कल ही मैं गुजरात से लोटा हूँ बहां विश्व स्वास्त संगधन के पारंपारिक चिकित्षा के ग्लोबल सेंटर का उद्गाटन हुआ है अब भारत विश्व के कौने कौने तक पारंपारिक चिकित्षा का लाब पहुँचाएगा लोगों के स्वास्त को सुधारने में बुमिका निभाय का। पुरानी सोच पुरानी रूडियों को किनारे हटा कर गुरुवने नई विचार सामने रखे उनके सिशों ने अपनाया उने सिखा नई सोच का ये सामाजी का भियान एक भैचारिक इनोवेशन था। पहचान है आजहादी के अमरित महोत्सों में आज देश का भी यही संगल्प है। हमें अपनी पहचान पर गर्व करना है हमें लोकल पर गर्व करना है आत्म निर्भर भारत का निर्मार करना है। हमें एक ऐसा भारत बनाना है जिसका सामर्थ है दुनिया देखे जो दुनिया को नई उन्चाई पर ले जाए। देश का विकास देश की तेज प्रगती ये हम सब का कर्तब्य है इसके लिए सब के प्रयास की जरुरत है। मुझे पूरा भरोसा है कि गुरुआं के असिरवाद से भारत अपने गवरों के सिखर तक पहुँचेगा। जब हम आजादी के सौ साल मनाएंगे तो एक नया भारत हमारे सामने होगा। गुरुतेक बाहदूर जी कहते थे साधो, साधो, गोविन के गुनगाओ, मानस जन्म अमोल कपायो, वर्था काहें गवाओं। इसी भावना के साध हमें अपने जीमन का प्रतेक्षा देश के लिए लगाना है, देश के लिए समर्पित कर देना है। हम सभी मिलकर देश को विकास के नई उंचाई पर ले जाएंगे। इसी विश्वात के साथ आप सभी को एक बार फिर हार दिख शुपकामनाई देता हूं। बहे गुरी जी का खाल्चा खते।